अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि computer क्या है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर्स क्या हैं और computer के कंपोनेंट्स कौन-कौन से हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि computer की types कितनी हैं और कौन-कौन सी हैं। size के लिहाज से computer को पांच कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, जिसमें super computers, mainframe computers, mini computers, workstations और personal computers शामिल हैं। जबकि डाटा हैंडलिंग के लिहाज से computer को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, जिसमें analog computers, digital computers और hybrid computers शामिल हैं। तो आइए इन कंप्यूटर्स की डिटेल्स जानते हैं। size के लिहाज से पहली कैटेगरी में super computer आता है। नाजरीन, जब भी हम स्पीड की बात करें तो कंप्यूटर्स में पहला नाम super computer का आता है। ये कंप्यूटर्स में स्पीड और प्रोसेसिंग के लिहाज से सबसे बड़ा और फास्टेस्ट computer है। इसमें हज़ारों प्रोसेसर्स एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, जिसकी बदौलत इसमें ट्रिलियंस ऑफ इंस्ट्रक्शंस को एक सेकंड में प्रोसेस करने की सलाहियत मौजूद है। इसे सीमर क्रे ने उन्नीस सौ छिहत्तर में डेवलप किया। ये फास्ट होने के साथ साथ महंगा भी है। ये स्टॉक मार्केट और इस जैसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में ऑनलाइन करेंसी जैसे कि बिटकॉइन को मैनेज करने के लिए इस्तेमाल होता है। इसके अलावा इसे साइंटिफिक रिसर्च में सोलर सिस्टम को एक्सप्लोर करने और सैटेलाइट से मिलने वाले डाटा को एनालाइज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Mainframe computers, ये एक हाई कैपेसिटी और एक्सपेंसिव computer है। ये ज़्यादातर बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस में इस्तेमाल होता है, जहां पर ज़्यादा मिकदार में डाटा प्रोसेसिंग की जाती है। ये एक वक्त में काफ़ी सारे नोड्स यानी जिनमें हज़ारों यूज़र्स भी हो सकते हैं, उनको सर्विसेज प्रोवाइड करता है। इसमें रैम्स और बहुत सारे सीपीयू प्रोसेसर्स को इकट्ठा किया जाता है और ये एक सीपीयू के तौर पर यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के तौर पर काम करता है। ये बैंकिंग और टेलीकॉम सेक्टर में इस्तेमाल किया जाता है। इसकी types में electronic numerical integrator and computer और universal non integrated vacuum actuated computers शामिल हैं। जिस तरह फ़ायदे की अगर बात की जाए, इसके कुछ नुकसानात भी मौजूद हैं, लेकिन इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि अगर इसका कोई एक कंपोनेंट भी काम करना बंद कर दे तो इसका पूरा सिस्टम बंद हो जाता है। ये computer हाई स्पीड प्रोसेसिंग के लिए बहुत अच्छे हैं और अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप इसकी types में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नाजरीन, mainframe कंप्यूटर्स को सबसे ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग सिस्टम्स भी कहा जाता है क्योंकि ये काफ़ी अरसे तक इस्तेमाल किए जा सकते हैं। Mini computers, ये एक मीडियम size का मल्टी प्रोसेसिंग computer है जिसमें दो या दो से ज़्यादा प्रोसेसर्स मौजूद होते हैं। ये चार से दो सौ तक यूज़र्स को एक वक्त में सपोर्ट कर सकता है। ये ज़्यादातर ऐसे इदारों में इस्तेमाल होते हैं जिनमें मेन फ्रेम के निस्बत कम डाटा हैंडलिंग होती है। ये वज़न में हल्के होते हैं और इसी वजह से आसानी से एक से दूसरी जगह ले जाए जा सकते हैं। ये कीमत में भी मेन फ्रेम कंप्यूटर्स की निस्बत सस्ते होते हैं। Workstations, ये टेक्निकल और साइंटिफिक इस्तेमालात के लिए बनाए गए हैं। इनमें एक माइक्रो प्रोसेसर जो कि बहुत ज़्यादा स्पीड से काम कर सकता है और इसके अलावा हाई कैपेसिटी रैम और हाई स्पीड ग्राफिक एडाप्टर मौजूद होता है। ये एक सिंगल यूज़र computer है। ये किसी मखसूस टास्क को एक्यूरेसी के साथ परफॉर्म करने के लिए इस्तेमाल होता है। ये एक महंगा computer है, लेकिन ज़्यादा स्टोरेज कैपेसिटी और एक personal computer से ज़्यादा पावरफुल सीपीयू फराहम करता है। ये computer एडिट डिज़ाइंस और ऑडियो वीडियो क्रिएटिंग और एडिटिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Personal computers या micro computers, ये एक ऐसा computer है जिसे आम इस्तेमाल के लिए बनाया गया है। ये एक वक्त में एक यूज़र के इस्तेमाल के लिए डिज़ाइन किया गया है। इसमें एक माइक्रो प्रोसेसर होता है जो सीपीयू के तौर पर काम करता है। इसके अलावा इसमें मेमोरी, इनपुट यूनिट और आउटपुट यूनिट भी मौजूद होते हैं। ये ऑफिस वर्क करने के लिए, असाइनमेंट्स बनाने के लिए और इंटरटेनमेंट के लिए सूटेबल है। इनमें laptops और desktop computers शामिल हैं। इसके अलावा tablets और मोबाइल फ़ोन्स भी personal computers के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं। इनको हैंड हेल्ड कंप्यूटर्स भी कहा जाता है। इनको इस्तेमाल करना बहुत आसान है और ये size में भी छोटे होते हैं। analog computers, ये एनालॉग यानी कंटिन्यूस डाटा को प्रोसेस करने के लिए बनाए गए हैं। इस computer को एग्जैक्ट वैल्यू की ज़रूरत नहीं होती। ये डायरेक्ट मेजरिंग device से डाटा एक्सेप्ट करता है और इसे डाटा को नंबर्स या कोड्स में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जैसे कि स्पीडोमीटर, मरकरी थर्मामीटर वगैरह एनालॉग डाटा को रिप्रेजेंट करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। digital computers, ये कैलकुलेशंस परफॉर्म करने के लिए बनाए गए हैं। ये डाटा को इनपुट के तौर पर लेते हैं और उस पर लॉजिकल ऑपरेशंस परफॉर्म करते हुए आउटपुट फराहम करते हैं। ये सिर्फ वन और ज़ीरो यानी बाइनरी इनपुट को ही समझ सकते हैं, इसलिए हम जो भी इनपुट देते हैं वो पहले ज़ीरो और वन में तब्दील होती है और फिर प्रोसेसिंग के बाद उसकी आउटपुट निकाली जाती है। desktop computers और Smartphones वगैरह digital computers की मिसालें हैं।
Hybrid computers, जैसे कि इसके नाम से पता चलता है, hybrid का मतलब होता है दो चीज़ों का मजमुआ। इसी तरह hybrid कंप्यूटर्स एनालॉग और डिजिटल दोनों कंप्यूटर्स का कम्बिनेशन है। ये analog computer की तरह फास्ट होते हैं और digital computers की तरह इनमें एक्यूरेसी मौजूद होती है। ये एनालॉग और डिजिटल दोनों तरह का डाटा प्रोसेस कर सकते हैं। ये एनालॉग डाटा इनपुट के तौर पर लेते हैं और फिर उसको डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। इसकी मिसाल में पेट्रोल पंप पर इस्तेमाल होने वाला प्रोसेसर है जो कि पेट्रोल की मिकदार को पैसों के मुताबिक कन्वर्ट करके बता सकता है। नाजरीन, ये थी computer की types, जिसमें हमने size के लिहाज से और डाटा हैंडलिंग के लिहाज से दोनों तरह से computer की अलग अलग कैटेगरीज के बारे में डिस्कस किया। उम्मीद है आपके लिए ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिल सके। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।